हम एक साल के लिए चैलेंज किए हैं कि हमको प्रभार दे दीजिए तो हम पूरे देश के गरीब, Bihar का गरीबी, बेरोजगारी, महँगाई सब मिटा देंगे। तेजस्वी जी कहें कि पहली कलम से नौकरी हम देंगे, पहली कलम से जब सत्ता में आएँगे नौकरी देंगे, तो क्या हो गया? पहली कलम का स्याही खत्म हो गया। तो लालू जी पंद्रह साल सरकार चलाए, अठारह साल सरकार, सत्रह अठारह साल नीतीश कुमार ने चलाए, और फिर भी अभी तक बेरोजगारी खत्म नहीं हुआ, महँगाई खत्म नहीं हुआ। पेट्रोल डीजल जैसे मिलता है बत्तीस रुपये लीटर, पाँच रुपया उसमें ना खर्चा आता है बनाने में, जैसे कच्चा ऑयल आता है उसको बनाने में तो सैंतीस रुपया। अगर जी एस टी भी अठारह परसेंट करते थे तैंतालीस रुपया, साढ़े तैंतालीस रुपया छियासठ पैसा आता है हमारे जी एस टी, और वो सरकार सौ रुपये बेच रहे हैं। चालीस रुपया का दवाई होता है वो तीन सौ चालीस रुपया में बिकता है।
नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ प्रीति और आप देख रहे हैं Bihar News. और आज हम आपको एक ऐसे शख्स से मिलवाने जा रहे हैं जो सिर्फ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ही नहीं बल्कि हमारे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भी चैलेंज कर रहे हैं। लेकिन आखिर इनका चैलेंज क्या है, ये जानने के लिए हम सीधा आपको रूबरू करवाते हैं munna कुमार से। munna जी, सबसे पहले तो आपका Bihar News में बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपसे यही जानना चाहूंगी कि आप जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को चैलेंज दे रहे हैं, ये कैसा चैलेंज है, किस तरह का चैलेंज है?
मैं Bihar के मुख्यमंत्री के चैलेंज इसलिए मैं किया हूँ कि ये लोग सत्ता में आए हैं, लोग लालू जी पंद्रह साल सरकार चलाए, अठारह साल सरकार, सत्रह अठारह साल नीतीश कुमार ने चलाए, और फिर भी अभी तक बेरोजगारी खत्म नहीं हुआ, महँगाई खत्म नहीं हुआ, दिन पर दिन लोग कर्ज में दबते जा रहे हैं। इस पर मैं चैलेंज करना चाहता हूँ कि मैं एक साल के अंदर में ये महँगाई, बेरोजगारी और जितना क्राइम होता है ये सब जड़ से ख़त्म कर दूंगा। अगर नहीं कर पाता हूँ, मुझे जे सज़ा देना चाहते हैं आप, भी चौराहा पर फांसी पर लटकाना चाहते हैं, फांसी पर मैं देश के लिए चढ़ने के लिए तैयार हूँ।
अब बात कर रहे हैं बेरोजगारी की कि क्या आपके पास रोड मैप है कि बेरोजगारी को आप कम कर सके?
जी, बेरोजगारी देखिए, बेरोजगारी सब लोग का जितना जो क्राइम करता है लोग, अथी बहुत तरह का देखते हैं बेरोजगारी लोग होता है, जिस तरह का लोग को खाने का अथी पैसा नहीं होता है, लोग बेरोजगार होता है, वो लोग कैसे उसको रोजगार दीजिए किसी तरह के, जिसका हम लोग आठ घंटा अगर ड्यूटी करते हैं तो हम लोग आठ घंटा ड्यूटी करें, दो घंटा जाने में लगेगा, दो घंटा आने में, तो हम लोग और वहाँ सही सलामत हम लोग को किसी के ज़रूरतें नहीं पड़ेगा कि क्राइम करने का। ये लोग बेरो, बेरोजगार लोग जो होता है से क्राइम करता है, इस तरह जो शौकिया क्राइम क्राइम करता है, जो इस तरह गोलीबारी करता है, उसके लिए तो कानून बना हुआ। कुछ ऐसा कीजिए कि लोग सबको रोजगार मिले, तो एक दूसरे को रोजगार मिलेगा। कोई भी काम करता है लोग पेटे के लिए करता है, कोई बहुत तरह का लोग है जो पेटे के लिए काम करता है, कोई मजदूरी करता है, कोई ठीक करता है, बहुत तरह करता है, वो सब पेटे के लिए करता है। तो इस पर मैं उस पर जड़ से ख़त्म करने का काम करें, उसके लिए जैसे आपका टोल टैक्स है, इस तरह जैसे सिक्स लाइन फोर लाइन, इस तरह सब लोग बम्बई दिल्ली जाने के लिए जगह, वहाँ पर फैक्ट्री बनाइए साइड साइड में, उन लोग को रोजगार दीजिए। जिस तरह बाहर में लोग जाके बेरोजगारी करते हैं, उन लोग को जो बाहर जाकर वो अपने Bihar में उपलब्ध हो, जैसे रोज़गार मिले तो क्यों जाएगा बाहर? आप लोग ऐसा काम करने का प्रयास करें।
मतलब आप चाहते हैं कि Bihar से जो पलायन हो रहा है वो भी रुके।
जी।
अगर हम बात करें मेडिसिन की, क्योंकि ऑफ कैमरा जब मेरी बात हो रही थी आपसे तो कह रहे थे कि इतने परसेंट कम पर मेडिसिन देना चाहिए, तो इस पर आपका रोड मैप क्या है, इसके लिए क्या तैयारियां हैं आपके पास?
देखिए, दवाई जो होता है सबसे बड़ा हेल्थ अथी का, इस तरह गरीब लोग जाते हैं दवाई किसी दुकान पर जाते हैं लेने के लिए तो सौ रुपया तीन सौ चालीस रुपया का दवाई, जैसे चालीस रुपया का दवाई होता है वो तीन सौ चालीस रुपया में बिकता है। बताइए, इसके लिए मुझे सरकार से निवेदन है जो प्रधानमंत्री अथी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी, उसको सही दिलाने का प्रयास करें। जिस तरह प्रिंट चा, चालीस रुपया दवाई का रेट रहता है, प्रिंट तीन सौ चालीस कर दिया जाता है, उसमें हम लोग बहुत परेशान होते हैं। हम लोग आप लोग के गरीब से क्या एनर्जी, अगर किसी का जान बचता है और जैसे चालीस रुपया मिल जाता है, आप तीन सौ चालीस में बेचवा रहे हैं, इस तरह किसी का जान बचता है तो आपको क्या दिक्कत है गरीब का, गरीब से? तो उसको देने का काम करें। हम लोग को एक अधिकार दिया जाए कि अगर किसी तरह दवाई दुकान के जैसे स्वास्थ्य विभाग में ये सब होता है तो कोई हम लोग कोर्ट से केस कर सके कि हम लोग को कुछ अधिकार दिया जाए कि हम लोग लड़ सके उनसे।
Bihar की स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर आप क्या कहेंगे?
देखिए, स्वास्थ्य व्यवस्था में मैं सबसे पहले बात करना चाहता हूँ कि स्वास्थ्य सही जगह सब लोग को व्यवस्था होना चाहिए। आज बहुत तरह मरीज उरीज के दिक्कत होता है, सीसीटीवी कैमरा जिस जिस तरह लगता है उस पर सही से एक्शन के मरीज के क्या दिक्कत है नहीं दिक्कत है वो सब सुनवाई होना चाहिए, वहाँ बैठना चाहिए तरह तरह का लोग। और उनको दवाई हर एक जैसे सरकारी अस्पताल में दवाई मिलता है, कुछ बोलता है कि नहीं है, नहीं है, इस तरह सारे दवाई का उपलब्ध कराया जाए। और उसमें जितना जो जिस तरह बताए हैं कि चालीस रुपया का तीन सौ चालीस रुपया लिया जाता है, समय होलसेलर में पता किया हूँ और लिए भी थे, तो उसमें देखा कि बताइए दवाई में इतना अथी होता है, स्वास्थ्य विभाग में इतना अथी होता है, बताइए इस तरह का घपला होता है, उस तरह के अथी लोग बाहुबली बन के इस तरह का काम करते रहते हैं। तो इससे मैं छुटकारा के कराना चाहता हूँ सब लोग के कि दवाई सही उपलब्ध में मिलना चाहिए।
जी, आप महंगाई पर बार बार जोर दे रहे हैं, महंगाई को लेकर के आप क्या कहेंगे? महंगाई को कम करने के लिए आपके पास क्या कोई प्लान है?
जी देखिए जी, सबसे पहला मुद्दा है पेट्रोल और डीजल, उसी से सब जिस तरह महंगाई, जैसे शर्ट भी खरीदे वो गाड़ी पर जाता है लदा के हर एक तरह उसे चार्ज बढ़ते जाता है। पेट्रोल डीजल जैसे मिलता है बत्तीस रुपये लीटर, पाँच रुपया उसमें आना खर्चा आता है बनाने में, जैसे कच्चा ऑयल आता है उसको बनाने में तो सैंतीस रुपया, अगर जी एस टी भी अठारह परसेंट करते थे तैंतालीस रुपया साढ़े तैंतालीस रुपया छियासठ पैसा आता है हमारे जी एस टी, और वो सरकार सौ रुपये बेच रहे हैं। अगर गरीब का अगर मिलता है अगर छियालीस सैंतालीस रुपये लीटर में, तो आपको क्या दिक्कत है? गरीब से आपको क्या एनर्जी है?
और किसी गरीब का घर में उसे चूल्हा जलता है, अथी होता है, किसी गरीब का अथी होता है, तो इससे आपको क्या दिक्कत है? आपको गरीब के देखना चाहिए। बताइए, इस तरह काम करते हैं आप लोग, जितना आप लोग आठ साल से सरकार चला रहे हैं कि अच्छे दिन आएगा, अच्छे दिन आएगा, कब आएगा? सैंतालीस रुपया का पेट्रोल आप सौ रुपया में बेच रहे हैं, ये अच्छे दिन आएगा? अच्छा दिन तब आएगा जब आप जीएसटी लीजिए, ही नहीं कहते कि ना, या जितना जब पनीर दूध दही सब पर तक गरीब मर रहा है, बताइए, वो सब पर टैक्स अथी फिफ्टी परसेंट कम कीजिए टैक्स।
आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चैलेंज कर रहे हैं कि महँगाई हो या फिर बेरोजगारी हो, इसको दूर करें, नहीं तो आपको छः महीने के लिए प्रधानमंत्री बना दिया जाए। अगर आपको छः महीने के लिए प्रधानमंत्री बना दिया जाता है तो आप सबसे पहला काम क्या करेंगे और छः महीने में क्या-क्या करेंगे?
देखिए, छः महीना के लिए सबसे पहले मैं महंगाई पर कंट्रोल करूँगा, बेरोजगारी पर कंट्रोल करूँगा, काहे कि ये दो गो जरिया सबसे पहले ज़्यादा ज़रूरत है। नीतीश जी भी, लालू जी भी थे Bihar में, पंद्रह साल लालू जी सरकार चलाए, बत्ते अथी सत्रह साल नीतीश जी चलाए, तीनों बत्तीस साल, आठ साल मोदी जी चलाए सरकार। तो इसमें कहाँ विकास हुआ? सब लोग गरीब के मुद्दा उठाते हैं, गरीब का। हम टोटल जैसे कि अगर देश के लिए हम छः महीना के लिए इंडिया गरीबी नहीं मिटा पाएंगे तो हम किस काम के हैं? हम जब मुद्दा उठाए हैं तो किस काम के हम हैं? जब गरीबी नहीं मिटा पाएंगे तो हम किस लिए थे हैं? हमको अगर नहीं मिटा पाते हैं अगर किसी वजह से, तो हमको जे सज़ा देना चाहिए जो दीजिए प्रधानमंत्री मोदी जी के कहना। जे आप आठ साल में, पिछले आठ साल में नहीं कर पाए, हम दावे के साथ, एग्रीमेंट के साथ कोई भी मुद्दा जिस जिस तरह के लोग नौकरी के लिए होता है, आप लोग देखते हैं कि वो वादा करके नेता लोग भूल जाते हैं। तरह हम लोग जाते हैं आंदोलन करने के लिए, उनसे पूछने के लिए तो लाठी चार्ज करवा देते हैं। क्यों? आप राजा है, हम प्रजा है, तो आपको राजा का मतलब क्या होता है कि प्रजा पर लाठी चार्ज करा करा देने के लिए आपको हम राजा बनाए किस लिए? आप लाठी चार्ज करवा दीजिएगा। तो ये सब नहीं होना चाहिए। आ इसको जनता के एक आधार दीजिए कि हम लोग क्यों लाठी खाएं। आप लोग को मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री बना देते हैं, आप फिर हम जाते हैं मांग करने तो लाठी खाते हैं। क्यों खाते हैं लाठी? हमको दीजिए। अगर कोई भी आपका जितना फंड देते हैं सब एग्रीमेंट पर होता है, तो हम लोग के भी जितना वादा आप करते हैं एग्रीमेंट के साथ कर दीजिए कि हम दो महीना में देंगे ना तो इस्तीफा देंगे ना, तो हम लोग काहे ले जाएंगे आपके पास? आप पाँच सौ हर जा पाँच सौ खर्चा करने का ऊपर से लाठी खाने के लिए।
Bihar में क्राइम कंट्रोल करने का आपके पास क्या प्लान है?
देखिए, क्राइम कंट्रोल करने के लिए देखिए जितना भी बेगूसराय में हुआ, वैशाली ज़िला में बहुत जगह होता है। जब सत्ता में रहते हैं तो नहीं जाते हैं, विपक्ष में रहते हैं तो जगह जगह पर लोग जाते रहते हैं कि वहाँ हुआ वहाँ हुआ। अभी कहाँ गए तेजस्वी जी?
कहाँ गए नीतीश जी? अब तो जाना चाहिए ना, कोई भी पूछता है तो बोलता है क्राइम होते रहता है। ये कोई बात हुआ मुख्यमंत्री का? अब मुख्यमंत्री अब इस तरह किसी दूसरे का जान के बारे में इस तरह जिसके बाद हत्या हो गया, अथी हो गया, आप इस तरह बोलते हैं कि हम क्या कर सकते हैं कि ऐसा तो होते रहता है। ये कोई अथी है मतलब है? देखिए, क्राइम कंट्रोल करने का जरिया है कि देखिए, सबसे पहले आप लोग क्राइम का जड़ से पकड़िए। आप लोग जितना है उसको जड़ से समझिए कि क्यों होता है ऐसा। जितना लोग को इतना शौकीनियल करते हैं लोग, और कितना लोग अथी बेरोजगारी के कारण करते हैं, बहुत तरह के लोग सब पेट के लिए करते हैं, तो उसको पहले रोजगार देने का कृपा करें। और जिसके लिए जो शौकियल होते हैं, जो क्राइम करने वाला, उसके लिए तो कानून है ही है बना हुआ। तो इस इस जरिए से कीजिएगा तो पूरे जड़ से क्राइम खत्म हो जाएगा।
तो आपको क्या लगता है कि ये जो क्राइम हो रहे हैं ये सब सिर्फ बेरोजगारी के वजह से हो रहे हैं?
जी, इसमें बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा है। बेरोजगारी सब कोई पेटे के लिए करता है और उसको पहले रोजगार दीजिए। सब लोग काफ़ी हो जाए। अगर सब लोग रोजगार में जैसे आठ घंटा ड्यूटी करने में व्यस्त हो, फिर घर पर आए, खाना खाए, सो, तो वो क्राइम कहाँ से करेगा, अथी कहाँ से करेगा? लोग रोजगार सब अपना बीवी बच्चे के साथ खुश रहेगा। इसीलिए मैं वादा करता हूँ पूरे Bihar के जनता, पूरे भारत के जनता से कि मैं इंडिया का जो पूरे गरीबी क्राइम मुक्त छः महीना में करा दूंगा और नब्बे परसेंट। और Bihar का नब्बे परसेंट मैं छः महीना के साल भर के अंदर में हम ख़त्म कर दूंगा। अभी दावे के साथ अगर ऐसा नहीं करते हैं तो सरकार हमको जो सज़ा दे वो मंजूर है, फांसी पर भी लटका दें वो भी मंजूर है। मैं देश के लिए कुछ कर ही नहीं पाया तो इसके लिए मैं फांसी पर भी चढ़ने के लिए तैयार हूँ।
चलते चलते आप जनता से क्या कुछ कहना चाहेंगे?
जनता को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि देखिए, आप लोग जो भी मुद्दा है, जितना जी नेताजी लोग जाते हैं, आप लोग देखिए मार खाने से हम लोग जाते हैं अथी करने के लिए तो मार खाते रहते हैं, आंदोलन करने के लिए लाठी चार्ज हो जाता है, उस पर सही एक्शन नहीं होता है, फिर भी छात्र अथी करते रहते। जे तेजस्वी जी कहें पहली कलम से नौकरी देंगे, पहली कलम क्या होगी? तेजस्वी जी कहें कि पहली कलम से नौकरी हम देंगे, पहली कलम से जब सत्ता में आएंगे नौकरी देंगे, तो क्या हो गया? पहली कलम का स्याही खत्म हो गया। कहिए तो भेजवा पूरे युवा से कह के भेजवा देते हैं दस लाख बीस लाख युवा से, आपके साहित्य पेन में स्याही हो जाए। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। कोई भी आंदोलन करने जाते हैं छात्र लोग जो भी है नौकरी के लिए चाहे कुछ भी के लिए, तो आप उस पर लाठी चार्ज करवा देते हैं। सत्ता में रह के उसका गलत उपयोग मत कीजिए, काहे कि उसी से आप बने हैं। आज जनता को आधार दीजिए कि कितना दिन में हम कोई भी काम करके देंगे। जिस तरह सब भी काम एग्रीमेंट पर होता है तो जनता का भी काम एग्रीमेंट पर होगा कि दो महीना में लिखित जवाब स्टाम्प पर एग्रीमेंट कोर्ट से करके दीजिए, हम दो महीना में नौकरी देंगे, तो दो महीना के बाद जनता खोजेगी आपको, काला जाएगी लाठी खाने। आ गांव देहात में भी लोग जो जितना वादा करते हैं, जो वादा करके मुखर जाते हैं नेता लोग, उनसे भी मैं जनता से भी पूरे बताना चाहता हूँ कि जितना भी जो नेता लोग जाते हैं वोट वोट मांगने के लिए, उस समय आप क्या कीजिए, उनसे वादा एग्रीमेंट के साथ ही अथी कीजिए। वादा करके लोग तो बहुत मुखर जाते हैं, हमको काम प्यारा है, चाम प्यारा नहीं है। हमको लालू जी या नीतीश जी हमको जे काम करे वही अच्छा है। बस यह मैं Bihar वासियों को कहना चाहता हूँ, किसी भी जाति के अभिवाद में ये सब ना फंसे और सब लोग अपने विकास का, बेरोजगारी का, महंगाई पर इस पर बात हो, जो अच्छा काम कर सके उसको सहयोग दे।
Bihar की राजनीति को आप किस नज़रिए से देखते हैं?
देखिए, Bihar के राजनीतिक में लोग कभी देखते हैं इधर सत्ता में बदलते हैं, कभी इधर बदलते हैं, तो हमारा Bihar विकास नहीं कर। पिछले दोनों गोटा लालू जी नीतीश जी बत्तीस साल सरकार चलाए और अभी तक ले कोई महंगाई पर नहीं विकास हुआ, नहीं बेरोजगारी खत्म हुआ, नहीं गरीबी खत्म हुआ। बहुत तरह ऐसा मुद्दा है, जैसे चीनी मिल था, अथी चूना अथी मिल था, ये सब धीरे धीरे बंद कर दिए। ये Bihar के युवा का समझना चाहिए, कहीं कुछ अच्छा करना चाहिए, उस पर ध्यान देना चाहिए लोग को कि देखिए बेरोजगारी है, महंगाई है, ये सब पर ध्यान देना चाहिए कि देखिए किस तरह लोग नेता ये लोग दुए को चलाते रहते हैं सरकार, अभी तक ले विकास नहीं हुआ, फिर कहते हैं कि Bihar का विशेष राज्य का दर्जा देंगे, यह करते रहते हैं। पिछले बत्तीस साल में क्यों नहीं बात किए हैं? बत्तीस साल भी तो सरकार चला है ना दोनों गोटा मिल के, खाली सरकार में यही सब होते रहता है, हमारे Bihar के बारे में कुछ नहीं लोग सोचते। तो इसीलिए मैं Bihar का जनता, Bihar के युवा से कहना चाहते हैं, कुछ नया सोचिए, कुछ नया करने के लिए सोचिए, कुछ नया जैसे कि बदलाव सोचिए कि कुछ बदलाव हमारे भविष्य में अगर कोई चैलेंज कर रहा है तो उस पर ध्यान दे, सही सपोर्ट करे कि उन लोग को सही विकास कर सके। और हम लोग इतना भी दावा कर रहे हैं कि जो लोग बत्तीस साल में नहीं कर पाए हैं वो हम साल भर में कर देंगे। अगर नहीं करा देंगे तो फांसी पर हमको जो सजा दीजिएगा, चौराहा पर फांसी पर चढ़ा दीजिएगा, वो भी चढ़ने के लिए तैयार हो। इससे बड़ा हम क्या चैलेंज कर सकते हैं। आदरणीय प्रधानमंत्री जी मोदी जी से मुझे एक बात बताना है कि उज्ज्वला योजना के तहत आप हर घर में तो सिलेंडर पहुंचा दिए, और इस बात पर वो लोग जैसे कैसे वो लोग का अथी भराएगा सिलेंडर। इस समय शुरू में साढ़े चार सौ में सिलेंडर आदत धरा दी, जिस तरह लोग चूल्हा पर खाना बनाता था अभी गैस पर बना रहा है। जिस समय शुरू में चार सौ का सिलेंडर था अभी बारह सौ के, जिस समय आपका दो रुपया का अनाज खा के लोग जिंदा रहता है, लोग अब गुजारा करता है, वो लोग बारह सौ रुपया कैसे गुजारा दे पाएगा बताइए। आप इस पर पूरे समर्थन के साथ पूरे हर घर सिलेंडर भेजवाए थे कि हम अच्छे दिन लाएंगे, अच्छे दिन, ये अच्छे दिन कैसे आएगा? आप लोग तो देखिए गरीबों से क्या दिक्कत हुआ आप लोग को बताइए। गरीबों को आपको समझना चाहिए। जिसे आप लोग शुरू में कहे थे कि अच्छे दिन आएगा, उज्ज्वल योजना के कारण हर एक घर तक सिलेंडर पहुंचा दिए। जिस तरह आप लोग को दो रुपया के लोग अनाज खा के लोग जिंदा रहता है, जो हम लोग गुजारा करते हैं, वो बताइए बारह सौ का सिलेंडर कैसे भराएंगे? इस पर आपको सोचना चाहिए प्रधानमंत्री जी, ये कैसे कर दिए आप।
बताइए, जो आपको दो रुपया का अनाज खा के गुजारा करता है वो बारह सौ का सिलेंडर किस किस ढंग से वो खरीदेगा और किस ढंग से? अब उनको मिलना चाहिए बीपीएल लेखाधार पर, उनको फिर जैसे आधा दाम में मिलना चाहिए, उनको सिलेंडर उपलब्ध किया जाए और तब होगा गुजारा गरीब का। इसे मैं प्रधानमंत्री मोदी जी से यही आग्रह करना चाहता हूँ कि ये करके दिखाएं।
तो ये थे हमारे साथ मुन्ना कुमार, जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को छह महीने के लिए और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को एक साल के लिए चैलेंज दे रहे हैं कई मुद्दों को लेकर कि अगर इन मुद्दों पर वो लोग काम नहीं कर पाए तो ये छह महीने के अंदर और एक साल के अंदर सारी समस्याओं को जड़ से खत्म कर देंगे। आज के कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, लेकिन देखते रहिए Bihar News. नमस्कार।